लेकिन इस बीच बड़ी खबर मोदी सरकार की वर्षगाट पर आजसे कारिक्रम शुरू हो रहे हैं सेवा, सुशाशन और गरीब कल्याण पर कारिक्रम होंगे बीजेपी अध्यक्ष जेपी नड़ा खुद शुभारम करेंगे और जो कोरोना में बच्चे अपने माता-पिता को खो चुके हैं उनको पी-म केयर फंड्स की तरफ से सहायता राशी दी जाएगी मोदी सरकार के 8 साल पूरे हो चुके हैं निखिल कारिक्रमों का आजसे शुभारम हो जाएगा जेपी नड़ा खुद इनकारिक्रमों मों का शुभारम करेंगे क्या होगा इनकारिक्रमों में और क्या उद्देश रहेगा सरकार का देखिए आने वाले 15 दिन तक भारतियनता पार्टी का विशेश अभियान रहेगा इस दवरान पार्टी के जो कार करता है वो गाउं गाउं तक जाएंगे समाज के लोगों के बीच में जाएंगे जो सरकार की उपलब्दियां पिछले आठ साल की कें सरकार की वो जनता तक पहुचाने की कोशिश करेंगे इसके साथी जो सबसे बहत्पूर जेंटा भारतिनता पार्टी का है वो है जो लाभार्थी है तो लाभार्थी कितने लाभानवित हुए और कितने ऐसे लोग है जिनको लाभार्थी बनाना है इसको लेकर जन जागरण अभियान जो है भारतिनता पार्टी की तरफ से शुरू किया जाएगा और इसके साथी कोरोना काल में जिन बच्चों के परिवार जनों की डेथ हुई थी उनको किस तरह से सहायता दी जाए ये उनके बीश में भारतिनता पार्टी इसको लेकर पहुंचेगी तो 15 दिन तक ये भारतिनता पार्टी का उत्तर प्रदेश में विशेश अभियान है आठ साल पूरे होने पर सरकार के मकसद जैसा मैंने बताया कि जो लाभारति हैं उनको एक तरफ पार्टी से जोड़ा जाए दुसरी तरफ ऐसे लोग जिनको जरूरते हैं अब उनको किस तरह तक उन जरूरते पहुंचाई जाएंगी इस पर भारतिनता पार्टी के कारकरता कायम करेंगे 15 दिनों तक विशेश जयान चलेगा जीव बिल्कुल निखल और सेवा सुशासन और गरीब कल्याण पर ये कारिक्रम होंगे एक बारी फिर से आप हमारी दर्शकों को बताएं कि इसमें किस तरीके से आगे बढ़ेगी पार्टी जैसे इस कारकरम का नामी रखा गया है सेवा सुशासन और गरीब कल्याण तो भारतियंता पार्टी में जैसा मैंने बताया कि इसके बहेद 15 दिनों तक उसका अभियान चलेगा उसमें वन लोगों को जोड़ने की कोशिश करेगी पार्टी से पार्टी के विचारधारा से जो अभी तक तमाम योजनाओं से लाभानवित नहीं हुए हैं इसके साथ ही उनको भी लगातार जोडने का प्रयास करेगी जो योजनाओं से लाभानवित हुए हैं जो इस दोर में किसी तरह की परिशानी में यानि पायदान की एकदम अंतिम व्यक्ति है पापंक्टिका उसको किस तरह से लाभ की योजनाओं पहुचाई जाएं इस पर भारतिनता पार्टी के कारकरता काम करेंगे 15 दिनों तक ये एक अवियान चलेगा भारतिनता पार्टी को आपने देखें तो 2022 का विधान सभा चुनाओं था उसमें उसने जो सबसे बड़ा कदम उठाया था उन लाभारतियों को जोड़ने की कोशिश की थी जिनको योजनाओं का लाभ मिलायों शाहिद यहीं वज़ा है कि बड़ी सबलता बारतिनता पार्टी को मिली उत्तर प्रदेश में एक बार उसकी दुबारा सरकार बनी इंटी इंकमेंसी के बावजूद तो वो एक महतपू अधर आती है हमीशा निकल बहुत शुक्री आपका तमाम जानकारी के लिए